हाई फ्रेंड्स नमस्ते कैसे आप लोग और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान आपका पेट एक तरफ से भारी क्यों हो जाता है उने से आप क्या समझ सकते हैं कि आपके पेट में आपका बेबी का हलचल जादा हो रहा है या फिर कम हो रह है सारी चीजह आजम एस वीडियो में डिसक Alexis करने वाले हैं फिर प्रत inda से जानल पर मेरे बार विजिट किये हैं अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो मेक शो करें कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दें मेरी वीडियो को लाइक कर दें अच्छा लगेगा तो ज़रूर लाइक किजेगा और शेयर कर दें उन लीडिज के साथ जो प्रेगनेंट है तो उनको बहुत जादा हेल्प मिलेगी तो चलिए फिर बिल्वेनादेरी की विडियो करें उनकाथा चाते हैं ऐसे सब्सक्राइब कर देलाएक कि सभिहें पेट भारी होने कि मतलब होता है particular है वह वहां पर रहते आगर आपके साइट भारी लगन के आपा बुडि झोंकि अगर आपको नीचे की तरफ भारी लग रहा है तो आप अल्प सकते हैं कि आपका बेबी का है यहां पर अपका घड हो सकता है जैसे मेरे पास कमेंट आया था कि मुझे राइट साइड बहुत जादा भारी लगता है और मुझे लेफट साइड मुवमेंट होता है तो आप समाज सकते हीं कि आपका जो बेबी है वह राइड सीड इसका हैं और लेफट साइड वह हल चल चल कर रहा है यानि पैर हाथ हएल रहा है लाइफट सब्सक्साइड भार से हल जलिए परी-जॡ़ बात करते हिंए कि बेबी प्रशल इह师毫ारी क्यों लगता ंगें है दो जब आपका यहेड़ नीची की तरफ तो उस समय लाउंड नहीं घूंगे के वोलन पाता है और जैसे आप आप देखेएूँ होंगे delivery की time पे अगर baby का जो head अगर उपर है, तो doctor delivery नहीं करते हैं क्योंकि उसमें baby को बहुत स्थाइव होता है. अगर baby क不同 जो on undamux है, तो उस condition में normal delivery ba possible है & ढाक्र सुझानी होता तोDoctor करहा भी देते हैं क्यूंकि head बड़ा होता है और सबसे भारी होता है तो वो निकल जाने के बाद body फिर अपने आप निकल जाता है body में बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगतीBy बहुत ज़्यादा मेहनत आपको head कで भारी निकालने में ही लगता है कि बेबी का जो head है वो जादा भारी लगता है और एक time पे और आपका पेट भारी लगेगा जब बेबी बिलकुल movement नहीं कर रहा है बहुत सारे बेबी होते हैं जैसे मेरा बेबी बहुत जादा active था starting से ही जब बाबू पेट में था तो बहुत जादा एक्टिव कर बहुत जादा मुवमेंट था उसका मतलब हुआ था जब मेरी सिस्टर प्रेगनेंट थी तो मुझे वो बताते थी कि हमेशा उसको गुन-गुना पाने या फिर चाय जो गुन-गुने चीजें हैं उसको रात-रात को भी इसको पीना परता था क्यूंकि वह बिल्कुल हीलता है मुवमेंट नहीं करता था रात को जिसकी वजह से उसको सास लेने में भी प्रॉब्लम होती थी और उसको रात को चलती थी दो टिन बजे रात को वह व्किंग करती थी तो इस तरीके अगर बेबी करते हैं तब यब आ प्रप्लम से वह फेस करने पड़ती है कब से अपना जो हैड वो फिक्स हो जाता हुश का तो आपको नीची की तरफ भारिपन लगने लगेगा तो लास्ट राइमेस्टर में बेबी का एड फिक्स हो जाता है जनरली नहीं तो उससे पहले भी कई नीची कर लेते हैं लेकिन ल नहीं हुआ है तो नॉर्मल डिलेवरी पॉसिबल नहीं है आप योगा कुछ कर सकते हैं जिसके बेबी का जो हैड़ हो फिक्स हो जाता है नेक्स्ट कहा जाता है कि अगर बेबी बहुत ज्यादा मुव्मेंट करता है तो उस सिटुएशन में चांसेज नहीं रहते हैं कि आपका पेट भारी लगे और आपको बहुत जदा बेचैनी हो आपको हैविनेस लगे ऐसा फील नहीं होता है जैसे मुझे बहुत कम लगा है जैसे मैं 9 month delivery के 10 तिन पहले मेरे साथ ऐसा होता था जब बेबी हैड नीचे किया था तब मुझे सास लेने में problems नहीं होगी लेकिन उठने, बैठने, चलने में problems होती है जब बेबी हैड नीचे कर लेता है तो यह सारी आपको आपका जो है वाइडस चार्ज आपको बहुत जादा हो सकता है बेबी हेड डाउन करने के बाद क्योंकि उसमें अमेरिटिक फ्लूड जो है धीरे धीरे अपनी जगह से हटने लगता है तो यह सारी प्रॉब्लम्स जो है आपको फेस करना पड़ता है बहुत जदा ट्वाइल लेट आ सकता है बहुत जदा बौटी आ सकता है लास्ट लास्ट में यह सारी चीज़े जो है सबके साथ होता है आपको आज की वीडियो बहुत जादा पसंदाई होगी अगर हां तो मेरे वीडियो को थम्सब जरूर दीजेगा सब्सक्राइब कीजिए नेरो बीटिफुल कॉर्णर को और भी अच्छे और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो क करते हूं मुझे बहुत अच्छा लगता है प्लीज अपना सपोर्ट बनाए रखे प्लीज मेरे और सारे वीडियो को वाच कीजे फुल फुल वाच कीजे तो मुझे बहुत ज़्यादा एंटर्जी मिलता है वीडियो बनाने के लिए तो चलिए फिर मिलते एक नया और